नश्क्रार आप दोस्तों हिंदो इसमें आपका स्वागत है मैं हुकरा हूँ एक ऐसी खबर सुनाने जा रहा हूँ आपको जिससे आपको सुनकर लगेगा कि पड़े लिखे लोग आजकल बेरोज़गारी की वज़े से क्या क्या नहीं कर रहे हैं क्या क्या नहीं का मतलब है कि कुछ भी कर दे रहे हैं छोडी कर रहे हैं डकेती कर रहे हैं फरजी लूट कर रहे हैं और फरजी चापे मारी कर रहे हैं CBI क्राइम ब्राच के नाम से और यह सब हो रहा है दिल्ली में राजधानी दिल्ली में जियाँ दोस्तों दिल्ली का एक इलाका है साउथ दिल्ली, वहां से एक पड़ी ख़बर सामने आ रहे है गिटोर्नी से, गिटोर्नी साउथ दिल्ली का एक इलाका है, वहां पर कुछ ऐसे लोगों को दिल्ली पुलिस में ग्राफ्तार किया है, जो आपसमे अच्छे दोस्ते और इंजीनियर थे तो इस पूरी ख़बर बताने से पहले मेरी आपसे चोटी सी अपील है कि अगर अभी तक आपने हिंद वोइस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें साथ अगर ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं अभी को गिरफ्तार किया है छे बदमाज इसमें शामिल थे जिसमें तीन इंजीनियर है तीनों आपसें बड़े गहरे दोस्त है अब मैं आपको पूरी डिटेल बदाता हूँ उनका नाम क्या है जो आर्मपी गिरफ्तार किया है उसमें एक नाम है इनमसे जो तीन लोग थे वो तीनों इंजीनियर थे बहुत अच्छे इंजीनियर थे किसी कंपनी में जोब कर दे थे लेकिन लोगडाउन के बाद शायद जोब नहीं कर रहे है और ये लूट मारी डकैती का दंदा कर रहे है इसमें एक बड़ी और चीज सामने आई है कि ये लोग क्राइम ब्रांच फरजी क्राइम ब्रांच ऑफिसर बनते थे और फिर ऐसे कॉल सेंटर पर जो संदीग चल ले है क्योंकि दिल्ली में फरजी वाड़ा कॉल सेंटरों के नाम पर भी वो चलता है तो दिल्ली में बहुत सारे ऐसे कॉल सेंटर है जिनकी जिने जानकारी होते है जो लोग वहाँ काम कर चुके होते है संदीग कॉल सेंटर जो है उनमें जाकर ये छापा हमारी करते थे वहाँ से समान जो मिलता था जो पैसे मिलते थे जो कुछ सेटिंग के नम पर जो कुछ मिल जाता था वहां से ही सारी चीज़े करते थे अब ये ग्रफतार कैसे हुए है पुलिस अधिकारी इंगित परताप सिंग ने बताया कि 15 मार्ज की रात को घिटोनी में कोल सेंडर पर डेकैती हुई है कुछ लोग वहां आते हैं गारी से उतरते हैं सुरक्सरा करमिर साथ मार्पीट करते हैं गेट तोड कर अंदर चले आते हैं इसका जो मालिक था सुसांथ उसके आँख खुल जाती है तो वो उनके सामने आजाफ़ता है उसके बाद वो उसे ये बताते हैं हम लोग यहाँ, कॉराइम भ्राइब के अधिकार हैं, शाप मा नहीं है, तुम लोग सन्दिक कॉल सेटर चला रहे हूं। वहाँ से उन्हें जो समान मिलता है। जो पैसे उससे लेनी होते, वो ससे ले लेते हैं, और उसके बाद चला आते हैं, वो दिल्ली पुलिस को फोन करता है, पुलिस को इस सारी चीज़े बताता है, अभी पकड़े कैसे गए, इसमें आपको बता रहता हूँ, क्योंकि वैसे ये पकड़े नहीं जा रहते हैं, पुलिस ने तमाम तलाशी की, चानमीन की, सिसरी टीव स था, वो पुलिस ने ट्रेस कर लिया, पुलिस ने उसको उठाया, किसी तरह से, और फिर उसके बाद उसमें सारा जो ये था, सारा राज उगल दिया, कि कैसे कैसे नोंने इस चीज़ को अंजाम दिया, पुलिस ने जब सारे आरोपियों गिरफ्तार किया, तो उनसे जो आयन ब्रांच ऑफिसर बताकर किसी के यहां पर पहुंच जाते थे, इसमें जो ऑफिसर का रोल करता था, यानि जो बड़े अधिकारी का जिस तरह से फिल्म एक्षे कुमार रोल करता था, उसमें मुदस्री नजीर करता था, एस तरह से ये एक टीम बनागा पूरी तरह, ज अब इंजीर है, इंजीर है के दिमाग जादा चलता है न आज कल, तो कावत भी एक इंजीर जो है वही है, जिन्दगी में कुछ भी करना, इंजीर मत बनना, तो ये सारी चीज़े होते हैं, लेकिन इन्गों इंजीर बनकर ये जो डखेतों का रोल किया है, अपनी कर सकते हैं, ये काम हम भी करते हैं, कही सालों से लग भाग एक जिन्दगी करते हैं, लेकिन पकड़े नहीं गएते, लेकिन कहते हैं कि कब तक बकर की मंबा खैर क उन्दग किём तक तो वही हाल इनका भी हुआ, और पुलिसनिका-विया, चड़ गए है, देखते हैं पुलिस और में